Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, मैं एक और न्यू reading के साथ आ गई हूँ। कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो सबसे पहले guys so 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 sorry क्योंकि बैकग्राउंड से नॉइज़ आ रहा है, ठीक है। काम चल, चल रहा है यहाँ मेरे पड़ोसियों के घर, घर में और मैं उनको मना नहीं कर सकती कि अपना काम बंद कर लीजिए, ठीक है। दिवाली का टाइम है, सभी कुछ ना कुछ काम करवा रहे हैं, ठीक है, रिपेयर वगैरह अपने घर में जो भी चीज़ें हैं, तो उनका भी काम चले, हमारा भी काम चले, ठीक है। तो अभी जो reading करने वाली हूँ मैं आप सभी लोगों के लिए, जानेंगे कि, अम, आप सही रास्ते पर हैं या नहीं हैं, ठीक है। Are you on the right path and where your path is taking you, आपको कहाँ लेकर जा रहा है आपका path, are you on the right path, आप सही रास्ते पर भी हो या नहीं हो, ठीक है। तो आज की reading बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत टाइम बाद मैं इस टॉपिक पर reading लेकर आई हूँ फिर से। तो जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं और देख लेते हैं कि आपके लिए क्या guidance आने वाली है। ओके, स्टार्ट करते हैं। शुरू करने से पहले गाइस बता दूं कि ये general reading है, हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो। So please keep an open mind. Timeless है ये reading, जहाँ जब भी आप यहाँ तक आएँ, आप यहाँ पहुँच रहे हैं तो आप देखें इस reading को, हो सकता है आपकी हेल्प हो जाए। ये कार्ड आ रहा है, इसको लेते हैं। ओके, चलिए इन कार्ड्स को हम पढ़ेंगे और देखते हैं क्या है। Ace of wands, three of wands, eight of swords, four of swords and temperance. Okay, दो कार्ड मैं और लूंगी आपके लिए। एक कार्ड अपने आप आ गया है, ठीक है। And we have six of cups. Cards आ गए हैं गाइज आपके लिए। यहाँ पर मैं देख रही हूँ कप्स के दो कार्ड हैं, सोर्ड्स के दो कार्ड हैं और वॉन्ड्स के भी दो ही कार्ड हैं। यानी कि स्ट्रगल, पैशन, इमोशन सब में घिरे हुए हो आप राइट now. Passionate हो अपने करियर के लिए, बट स्ट्रगल है आपके करियर में, और अपनी लव लाइफ को लेकर भी आप बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब्ड हैं राइट now, ठीक है। तो कुछ ये चीज़ें आपके साथ चल रही हैं, बट स्टिल आप हीलिंग को कंटिन्यू रख रहे हो, ठीक है। हीलिंग में कोई कसर नहीं छोड़ रहे हो, हर चीज़ का एक्सेप्ट कर रहे हो, हर सिचुएशन को एक्सेप्ट कर रहे हो और मूव ऑन होने की भी कोशिश कर रहे हो। If you have multiple problems then you have talent to manage multiple events in your life, okay. अगर बहुत सारे ऑब्स्टिकल्स आ रहे हैं तो you are enough capable to manage all the hardships of your life, ठीक है, because temperance card है, ये आपकी पॉजिटिविटी, आपके aura को बता रहा है, आपके डेडिकेशन को बता रहा है एंड आपके कामनेस को बता रहा है। लाइक like, अगर आपको स्ट्रगल है तो still you have hope. Like यहाँ पे ब्राइट सन हम देख सकते हैं, इनके माथे पर जो ये एक बिंदु है, ये, ये बता रहा है कि आप कितने पॉजिटिव हो, कितने ऑप्टिमिस्टिक हो अपनी हर एक Situation को लेके, and you can manage all the things at a time. You have enough greenery around you and yes, so you are abundant. I would say divine की ब्लेसिंग्स भी आपके साथ है। आपके करियर में कुछ नया स्टार्ट हुआ है, ठीक है, ऐसा हो सकता है आपने किसी नई एक्टिविटी में एडमिशन लिया है। वेट अ सेकेंड। और ऐसा भी हो सकता है कि आपने, अम, कुछ डांस क्लासेस, योगा क्लासेस या जिम ज्वाइन किया हो, या फिर ऐसा हो सकता है कि अपने अकेडमिक्स में कोई नया स्टेप लिया है, कुछ नया ट्राई करने की कोशिश कर रहे हो, या जॉब करियर को लेकर कुछ अच्छे अच्छे आइडियाज़ आपके माइंड में आ रहे हैं। ये चीज़ें अगर आ रही हैं, ऐसा कुछ नया कर रहे हो तो ये बहुत अच्छी बात है। ये क्लियर दिखा रहा है कि आपका पाथ आपको सही जगह लेकर जा रहा है, आप किसी गलत रास्ते पर नहीं हो right now, you are on the right path, ठीक है, मैं आपको ये बोलूँगी। बट आपके पाथ में बहुत सारे, आपके रास्ते में बहुत सारे कांटे कह लो, ऑब्स्टिकल कह लो, ये चीज़ें दिख रही हैं। अभी आप किसी पर्सन के साथ स्टक दिख रहे हो जो आपको डिस्टर्ब करता है बहुत ज़्यादा, आपके मेंटल पीस को ख़त्म कर रहा है और आप मूव ऑन नहीं कर पा रहे उस पर्सन से, आप स्टक हो यहाँ पर, ठीक है, और आपको नहीं पता फ्यूचर इसके साथ है या नहीं है। जब हमें किसी चीज़ का कुछ पता नहीं होता ना, हमें नहीं पता कि इसका एंड कैसा होने वाला है या फिर आगे क्या होने वाला है, आपको नहीं पता, but still you are very positive, ठीक है। और आपको Situation में जीना आने लगा है और आपको बस नहीं पता, आप अभी स्टक हो गए हो, आपको नहीं पता फ्यूचर क्या है क्या नहीं है, कैसा होना है, आपको कोई आइडिया नहीं है। आप इस टाइम बिल्कुल ब्लाइंड हो चुके हो Situation को देख के इस पर्सन के साथ और आपको नहीं समझ में आया। तो ऐसी Situation ही हमें सरेंडर करने के लिए बोलती है। जब आप कुछ कर ही नहीं पाते, जब आप कुछ कर ही नहीं सक सकते हो इस Situation में, तो फिर टेंशन भी क्यों लेनी? टेंशन लेकर क्या Situation ठीक हो जाएगी? जब आप एक्शन नहीं ले पा रहे, ब्लॉकेजेस आ गए हैं, ठीक है, Situation एकदम रुक गई है, तो ऐसे में टेंशन लेना भी गलत होता है, क्योंकि जब हम कुछ कर ही नहीं पा रहे और टेंशन ही टेंशन लेंगे तो फिर इससे हम अपनी खुद की भी पर्सनल लाइफ को ख़राब कर रहे हैं और अपने पीस ऑफ माइंड को भी ख़राब कर रहे हैं। तो ऐसे में आपको क्या करना है, सरेंडर। सरेंडर कर दो इस पर्सन को, इससे जुड़ी हुई सारी की सारी यादों को, और just focus on your healing, just focus on your healing.
ओके, तो ये आपके लिए guidance है। ये आपके रास्ते में ना कांटा बनकर एक तरीके से काम कर रहे हैं, एक तरीके से ऑब्स्टिकल्स का काम कर रहे हैं। आपका रीसेंट पास्ट, आपके पार्टनर, आपकी लव लाइफ, ठीक है, एक तरीके से इस टाइम वो ऑब्स्टिकल बन चुके हैं आपके लिए। मैं ये नहीं बोल रही हूँ यहाँ पे कौन स्पिरिचुअल कनेक्शन में है, कौन, अ, कार्मिक कनेक्शन में है, बस मैं बता रही हूँ कि आपके रास्ते के आगे आपकी लव लाइफ बिखरी पड़ी है, ठीक है, जिसको लेकर आपको कोई आइडिया नहीं है राइट now कि चीज़ें ठीक होंगी नहीं होंगी, और होंगी भी तो कब तक होगी, कैसे होगी, you don't have any idea about this situation. So इस-, इसको लेकर टेंशन भी लेने का कोई राइट नहीं बनता अभी। जब हमें Situation का ही नहीं पता तो टेंशन भी क्यों लें। Just surrender all the things, इससे रिलेटेड सारी चीज़ों को आप सरेंडर कर दो तो आप अपने रास्ते को ईजिली फॉलो कर सकते हो। थोड़ा सा हैप्पीनेस आ जाएगी आपकी लाइफ में, ठीक है। और हो सकता है जितना खुश होकर काम करोगे तो ये जो चीज़ें बिखरी हुई हैं ये भी सही हो जाए आपकी लाइफ में, ठीक है। तो ये काम आपको करना है गाइज। अगर इस तरीके से करते हो तो yes you are on the rightpath. और पता है सही रास्ते पर होना ही, अ, सब कुछ नहीं होता। सही रास्ते पर आप, आ, आपको एक रास्ता दिखा दिया डिवाइन ने कि यस यहाँ से ऐसे जाओगे तो सीधा अपनी मंजिल तक पहुँच जाओगे। अब रास्ता दिख गया, रास्ते में कितने कांटे हैं, कितने पत्थर हैं, कितनी मुसीबतें हैं, वो भी तो आपको मैनेज करते हुए चल, चलना ही है ना। तो अब आप ये समझ लो कि आप जिस, जिनको बहुत याद कर रहे हो उनसे जुड़ी हुई यादें, बातें आपको याद आ रही हैं, तो ये आपकी एक रुकावट है, आपको अभी सरेंडर करके चलना ही पड़ेगा, तभी कुछ ठीक से चल, चल, अ, चल पाओगे, वरना तो फिर डिले होगा या रोओगे, परेशान होगे, खुद की हेल्थ ख़राब कर दोगे, इसमें कोई फ़ायदा नहीं है आपका। ओके, चलो अब थोड़े से कार्ड्स और देखेंगे। फाइनेंशियल भी प्रॉब्लम्स अभी चल ही रही हैं आपकी लाइफ में। This is again an obstacle. <laughs> कोई बात नहीं, सुख दुख सब आता है। Follow your intuition, intuition will tell you everything about your situation, about your manifestation, about your obstacles और चैलेंजेस, ठीक है। दूसरों को लेकर जेलसी वगैरह फील नहीं करनी है आपने। मेमोरीज ऑफ लव अगेन दोबारा से ये कार्ड आ गया है, एंड फोर नंबर भी दोबारा आ गया है। फोर ऑफ सोर्ड्स का कार्ड दोबारा आ गया है। यस, आपको देखो, आपको चीज़ों को सरेंडर करके चलना पड़ेगा और अपनी इंट्यूशन को फॉलो करना पड़ेगा। आपकी इंट्यूशन आपको आपके रास्ते में बहुत चीज़ों को लेकर गाइड करेगी, ठीक है। इस टाइम आपको अगर हेडेक हो रहा है, आप अपने कर ये, अ, अपने काम को लेकर भी बहुत परेशान हो रहे हो, उसमें भी आपको अच्छा आउटकम नहीं मिल रहा है, बहुत ज़्यादा स्ट्रगल बढ़ गया है अभी लाइफ में, तो ऐसे में गाइज आपको सरेंडर करके ही चलना पड़ेगा। बस यही एक सॉल्यूशन मुझे दिख रहा है आपके लिए, सब कुछ छोड़ के just focus on your new beginning, सब कुछ छोड़ छाड़ कर ना अपने बस न्यू बिगनिंग पर फोकस कीजिए, new adventure, new excitement, new events पर फोकस कीजिए। फेस्टिवल का टाइम है, इवेंट्स आ रहे हैं, फेस्टिवल्स आ रहे हैं, इनको सेलिब्रेट कीजिए, ठीक है। अपने आप को खुश रखने की कोशिश कीजिए इस टाइम पर, तो आप अपने सफ़र को ना, अपनी मंजिल, अपने सफ़र को आप बहुत इंजॉय करेंगे और जो चीज़ आपके लिए जिस टाइम सही तरीके से आनी होगी वो उस टाइम आ जाएगी आपके लिए, ठीक है। सरेंडर करने का मतलब होता है कि हम भगवान को सारा अपना दुख सरेंडर कर रहे हैं और उनके सामने अपने दुख को रखकर ये बोल रहे हैं, हमें शक्ति देकर हमारी सिचुएशन को ठीक कर दो, ये मतलब होता है। और जब हम इतना विश्वास रख के उनको ये चीज़ बोलते हैं तो इसका मतलब है कि फिर अब हमें टेंशन लेनी ही नहीं है उस चीज़ को लेकर, क्योंकि हमने वो कर दी सरेंडर। अगर सरेंडर करके भी आप बार-बार रो रहे हो, परेशान हो रहे हो, तो इसका मतलब आप सरेंडर नहीं कर पाए हो। तो ये चीज़ें होती हैं। ओके, कॉम्प्रोमाइज़ करके चलना पड़ सकता है अभी थोड़ा सा लाइफ में। एंड यस, यस हमें किस लिए मिला है हम देखते हैं इसका आंसर। हेल्पफुल पीपल, आपकी लाइफ में डिवाइन कुछ मद, कुछ लोगों को भेजेंगे जो जिन, जिनसे आपको काफ़ी हेल्प मिल सकती है। डिवाइन आपको कभी अकेला नहीं छोड़ते। वो अगर आपके अपने आप से दूर हो रहे हैं तो भगवान ही किसी और का रूप लेकर आ जाते हैं जिससे आपका कोई लेना देना नहीं है, कोई नाता नहीं है, बट कुछ लोग आ गए और, और बिना किसी ग्रीड के आपकी मदद कर रहे हैं। इसका मतलब है कि भगवान ही खुद एक इंसान का रूप लेकर आपके सामने आ गए उस टाइम। हेल्पफुल पीपल, तो divine will help you guys. Yes definitely वो आपकी मदद करेंगे। एंड बी असर्टिव, सबसे आप तो प्यार से ही बोलो, प्यार से रहो, ठीक है। अब तक आपने बहुत प्यार से बात करी है, आगे भी ऐसे ही सब, सबसे प्यार से बात करो, अपने पर्पस, अपनी न्यू बिगनिंग के बारे में सोच कर चलो अच्छे से, ठीक है। और यस, आपके सपने भी पूरे होंगे। You are on the right path, बिल्कुल आप सही पाथ पर तो हो, लेकिन सही से चलना भी आप ही की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो इन सब चीज़ों पर फोकस रखकर आप आगे बढ़ो अपनी लाइफ में। ओके, एक दो मैसेजेस मैं और लेना चाहूँगी आपके लिए। वाह, सच में न्यू बिगनिंग आ रही है आपकी लाइफ में। इस न्यू बिगनिंग को एंजॉय करो, ठीक है। पुराना सब भूल के नए पर फोकस करना है अब आपने। और जो आपकी डिज़ायर है, ठीक है। Do what is desire of you, perform your duty. अपनी ड्यूटी करते रहो, अपने सपनों को सच करने की कोशिश करो। न्यू बिगिनिंग डिवाइन आपको दे रहे हैं आपकी लाइफ में और जल्दी चीज़ें सारी अच्छी हो जाएगी, ठीक है। असर्टिव रहो, अबंडेंस आपको मिलेगा। You will receive abundance at the end. Okay, this is your reading. I hope कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अभी के लिए बस इतना ही गाइज, बाय, टेक केयर।